नमस्कार किसान भाइयों, मैं आपका दोस्त K N Maurya और आप देख रहे हैं JAHAR MUKHT KHETI। आज मैं गाजीपुर जिले में हूं और आज की वीडियो स्पेशली उन चालाक नहीं, बहुत ही चालाक लोगों के लिए जो हमें सजेस्ट करते हैं। जब मैं बताता हूं तो वो कहते हैं कि मई में या अप्रैल में धनिया की खेती नहीं हो सकती। कुछ चालाक हैं, कुछ अति चालाक हैं कि यह संभव नहीं है। आज उनके लिए, आज यदि मैं बात करूं यदि मोबाइल की, तो मोबाइल हमारी बता रही है कि भैया आज 17 मई है, 17 मई 2024 को मैं खड़ा हूं और दिन के सवा आठ हुए हैं। आप पीछे देख सकते हैं कि धनिया हमारे किसान ने लगाई हुई है और सबसे अच्छी इस धनिया की बात यह है कि जर्मिनेशन को यदि देखें आप, एक बार दिखाना बाबू, जर्मिनेशन कितना शानदार आया हुआ है। आप देखें पूरे खेतों में, चाहे आप इस पे भी लें तो जर्मिनेशन कंटिन्यू आ रहा है और धनिया बहुत ही बढ़िया उग रही है। जर्मिनेशन आप पूरे खेत में देखें, मेड़ बना करके इस किसान ने खेती की है। मैं पहले की वीडियो में बताया था कि अप्रैल और मई में धनिया की जो लोग खेती करेंगे, एक एकड़ से कम से कम 3 से 5 लाख रुपए बड़े प्यार से निकाल लेंगे, क्योंकि ये कटेगी जून में, जून और जुलाई में। जून में ये कटेगी और जब जून में कटेगी तो रेट अमूमन 200, 250, 300, 350 से ऊपर का मिलेगा और तब जाके किसान पैसा बहुत बढ़िया कमा पाएगा। लोग, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो ये कहते हैं कि ये खेती संभव नहीं है। मैंने इसके बी-, पीछे की वीडियो में तरीके बताए थे, बोने के तरीके, उसके जर्मिनेशन के तरीके और साथ ही साथ इसके देख रेख कैसे होगा, ये भी सारा कुछ मैंने आपको बता रखा था। मैंने वीडियो में विस्तार से बताया था कि पानी देते समय यदि स्पेडाल 90 का प्रयोग करेंगे तो नमी बरकरार रहती है और धनिया में पानी हमेशा शाम के समय लगाया जाता है, जिससे धनिया उबले ना। अब इस पूरे खेत में देखें तो थोड़ा दिखाना बाबू, एक भी धनिया का पत्ता, एक भी जो है धनिया है वो उबला हुआ नहीं है, यानी न तो उड़ रहा है न तो उबला है। मैंने आपको बहुत सारे, अ, लोग ने, लोगों ने पूछा था कि बीज सजेस्ट करिएगा। मैंने दो बीज आपको बताए थे, एक तो नामधारी का सुरभि बताया था मैंने, नामधारी सीड्स का सुरभि, और एक और ख्याति का बताया था। दोनों ये देखिए यहाँ धनिया लगी हुई है और इस समय धनिया की जो आप खेती कर रहे हैं, बुआई जब आप करेंगे तो शाम के समय बुआई करें, खेत में नमी हो और साथ ही साथ गोबर की खाद और जो डीएपी का यदि प्रयोग करना हो तो डीएपी का प्रयोग 4-5 दिन पहले यदि करें, 4-5 दिन पहले नहीं करेंगे तो उसमें आपको दिक्कत होगी। बुआई करके इस तरह मेड़ पे यदि बोते हैं या क्यारियों में बोते हैं तो देखिए मेड़ पे पानी देने का तरीका हमेशा ये है कि मेड़ से पानी जो है 4 इंच नीचे, यानी 4 इंच नीचे दीजिए, ताकि ऑटोमेटिकली देखिए ऑटोमेटिकली ये पूरा जो है मेड़ ऑटोमेटिकली भींग जाएगा। इससे क्या होगा कि आपकी धनिया उड़ेगी नहीं। दूसरी चीज, इसमें हर पंद्रह दिन पे स्ट्रेस आउट का प्रयोग एक स्प्रे करते रहेंगे तो इससे क्या होगा, मौसम में जो गर्मी होती है, गर्मी से जो धनिया पे असर होना चाहिए वो नहीं होगा। साथ ही साथ इस किसान ने किया क्या है कि धनिया के साथ इन्होंने लगा लिया है बैगन, यानी जब धनिया ये काट लेंगे फिर निराई गुड़ाई करेंगे तब तक इनका बैगन तैयार हो जाएगा और एक ही खेत से ये डबल प्रॉफिट करेंगे। धनिया भी जबरदस्त लाभ और फिर बैगन का भी जबरदस्त लाभ। तो ये उन किसानों के लिए निश्चित रूप से ये कहूंगा कि वो देखें, आए यहाँ और इस खेत की विजिट करें। गाजीपुर में जंगीपुर के पास है ये खेत, और तब आपको लगेगा कि नहीं, यदि आप एक्स्ट्रा पैसा कमाना चाहते हैं, मैं बार-बार कहता हूं कि यदि आप चाहते हैं कि सबसे ज्यादा कमाएं तो आपको रिस्क लेना पड़ेगा। इस किसान ने भी रिस्क लिया है। रिस्क इस समय केवल एक होता है, जर्मिनेशन होगा या नहीं होगा, बस इससे ज्यादा रिस्क नहीं है। इस किसान ने लिया है और इतने से खेत में ही मुझे लग रहा है कि लाख रुपए से ऊपर यह किसान निकाल लेगा। वीडियो कैसी लगी इसके बारे में जरूर बताइएगा, और आप भी यदि अभी तक धनिया की खेती नहीं किए हैं तो धनिया की खेती जरूर कीजिए। बीज ले आइए, उसको फोड़िए, फोड़ के 24 घंटा भिंगाइए, भिंगाने के बाद उसे छानिए, जूट के बोरे पे रखिए कुछ देर, शाम के समय जोताई करिए, बोआ करके या तो आप गुल बना लीजिए, मेढ़िया बना लीजिए, या मेढ़ी बना करके उस पर बुआई करा दीजिए और पानी चलाती रहिए। बुआई के बाद आप घास मारने की दवा स्प्रे कर सकते हैं, और उसके बाद जब इतनी बड़ी हो जाए धनिया तो इस समय घास मारने की दवा यूज नहीं होगी, ये मजदूरों से हमें निकलवाना पड़ेगा। साथ में टमाटर, बैगन और मिर्च, ये 3-4 फसलें इसके साथ लगा सकते हैं, जिससे आपकी इनकम, धनिया आपको पैसे दे देगी और बाकी की जो खेती होगी वो फ्री हो जाएगी, हो जाएगी। कैसी लगी वीडियो हमें जरूर बताइएगा। जय हिंद, जय भारत।